वेलो नमस्कार दोस्तों आपका मेरी यूटीब चैनल जीके क्लासेश पर स्वागत है फ्रेंड्स आज हम लोग जीके से रिएटे दस क्वेस्टन अंसर के बादे में डिस्केसिन करने वाले फ्रेंड्स यह आपके पॉलिटी से रिलेटेड है फ्रेंड्स यह जो ग्वेस्ट के क्वेस्टन से अनलिजस करके तोड़े देखें हैं और थोड़े देखें कि कि वीडियो और शुरू करते हैं प्रेंड्स सब्सक्राइब कीजेशिए जी के classes को और बैल आइकन दबाईए ताकि जी के से related वीडियो आप को मिले सबसे पहले Friends जो आज का पहला question है वो है की अरस्तु के अनुसार राजी के उत्पत्ति किसके लिए हुई है Friends यानि जो अरस्तु है, अरस्तु का नाम तो अलमों सबी ने सुनाओगा, अरस्तु भी बहुत ही विशेशक गी रहे हैं इतिहास में, तो उनके अनुसार जो है वो राजी की उत्पति किसलिए होती है, किसलिए हुई है, तो फ्रेंड्स जो इसके ऑप्शन है, ऑप्शन A, हुई है, उनके अनुसार फ्रेंड्स, फ्रेंड्स जो आज का सेकंड क्वेशन है, वो है कि भारत के किस राज्य में पहला लोगपाल नियुक्त किया गया था, यानि फ्रेंड्स जो भारत का पहला लोगपाल था, वो भारत किस राज्य में नियुक्त किया गया था कि सबसे पहले महराष्ट्रा महराष्ट्रा में ही भारत का पहला लोगपाल न्यूक्त किया गया था फ्रेंड्स तो आज का थर्ड क्वेस्टन है वो है कि आई जन आई जन आवर सिद्धान की गोशना कप की गई तो फ्रेंड्स तो इसके उप्रेंड्स जो इसका सही आंसर होगा वो होगा उप्रेंड्स जो आज का फोर्थ क्वेस्टन है यानि चौतर क्वेस्टन है फ्रेंड्स इस वीडियो का वो है कि मैसे किस अधिवेशन में कौंग्रेस का वीभाजळ था फ्रेंड्स यानि कौंग्रेस दो गुटों में बढ़ गई थी वह कौंग्रेस O &neeles वो है विभाजन कौन से अदिवेशन वह ता Friends तो इसका Option is Captain a.СТा 106203 option बूस्ट एक सूरत अधिवेशन option c दिल्ली अदिवेशन option d लाहोर अधिवेशन तो Friends तो इसका सही आँसर होगा वह होगा Option soul k कॉछ सुरत अधिवेशन में में ही कॉंग्रेस का विभाजन हुआ था बाद में यह कॉंग्रेस कॉंग्रेस ओ और कॉंग्रेस आर के नाम से प्रसिदुए फ्रेंट्स फ्रेंट्स जो आज के फिफ्टी यानि पांच वुक्व क्वेशन है वो है कि और विलियम वैंक टीक ओप्षिन बी लॉड रिपन ऑप्षन सी लॉड कैनिंग ऑप्षन डी लॉड डलवाजी तो फ्रेंट्स जो इसका सही आंसर होगा वह ओप्षन सी लॉड डलवाजी क्योंकि जो भारत में थावन में विद्राव हुआ था उस समय भारत का जो गर्विन अप्षन फरेंट्स फ्रेंट्स जो इसका सही आंसर होगा वह ओप्षन डी एरिक इस्ट्रास के द्वारा ही दो रोलिंग सर्वेंट की रचना की गयी थी फ्रेंट्स जो आज का सेवंथ क्वेस्जन है वह है कि भारत के कितने राज्यों में दो सदनात्मंग विदान मंडल को है यानि भारत के कितने राज्यों में दो सदन वाली विधान सभा है फ्रेंट जो के कैवल सदने विधानमंडल है यानि केवल छे राज्यों में समेधानिक सलाकार कौन थे यानी भारतिय समीधानिक सलाकार कौन थे तो friends जो इसके option बंते समस्दानिक सलाकार कौन थे तो friends जो Ada यह आंसर होगा वहोगा option A के डी वी एन राव क्योंकि डी वी एन राव ही भारतिय समधान के समयधानिक सलाकार थे फ्रेंट्स कि प्रसृद क्रिति रुपलिक कि रचन्च कप की गयी थी फ्रेंट जो к इसके मुएुप्षण आप्षण इया तीनसो नबय इसफ पूर्व। औरो अपशन सी और। ऑप्षण डी Azaf packs expensive ॐ प्र्फ्रेंड्स जो सही तास्य आंसर होगा वह होगा ऑप्शन सी 386 इसा पूरू में ही प्रसिद्ध कृती रीपब्लिक की रचना की गई दिफ्रेंट्स फ्रेंट्स जो आज का टैन्थ यानि लास्ट क्वेश्चन है वो है कि भारत को आश्यान में भारत को प्रादेश श्री के संगर्ठान फ्रेंट्स उसमें भारत को चाइए छॉबीस जुलाईGod उप्शन B एक जनवरी 1995 ऑप्शन C 19 मार्च 2001 और ऑप्शन D 26 जनवरी 1998 तो फ्रेंट जो इसका सही आंसर होगा वह होगा ऑप्शन A कि 24 जुलाई 1996 को ही भारत को आसियान का पूर्ण सब्वाद सही होगी बनाया गया तो फ्रेंट साच के वीडियो यहीं पर खावता हम होता है वीडियो को कैसे लगा कमेंट करकर बताइए एक कि तकने क्वेंट करके बताएं और हमारे और वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए और इसे शेर भी केजिए तकि यह वीडियो जड़ा ज़़ा तक लोगों पहुचे और भी अपने कॉमपोटेटिव एग्जैम की तयारी कर पाएं और फ्रेंट्स अगर हमारे चैनल पहली बार आए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए क्योंकि हमारे हाँ जीके से लेटिड बहुत सारी वीडियो डे टो डे अपलोड होते रहते हैं ताकि उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके थैंक्यू फ्रे